गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम लोग क्या देखेंगे? तो आज हम लोग देखेंगे भू राजस्व नीतियाँ। किसके समय की? तो अंग्रेजों के काल की भू राजस्व नीति। ऐसा नहीं है कि जब अंग्रेज आए थे तो उन्होंने ही फर्स्ट टाइम भू राजस्व नीति लागू किया होगा, ऐसा नहीं है। इस भू राजस्व के बारे में अर्थशास्त्र जिसको किसने लिखा था, तो कौटिल्य यानी विष्णुगुप्त या चाणक्य कहिए, जिन्होंने इसकी रचना की थी, उसमें भी भू राजस्व संबंधी कुछ प्रावधान लिखे गए हैं। जैसे कि राजा को सबसे अच्छा कर क्या है कि एक बटा छः भाग ही राजा को कर के रूप में लेना चाहिए। और प्रायः प्राचीन काल या जो हिंदू काल था तब तक तो कर राजस्व कम ही था, लेकिन जब दिल्ली सल्तनत का काल आया या कहेंगे कि इस्लामिक इन्वेडर्स का काल हुआ और उसके बाद मुगल काल, तो उस समय कर की दरें बढ़ी थी। सबसे पहले होता है कि अलाउद्दीन खिलजी ने क्या कराया था, तो पूरे देश में जो ज़मीन का माप करवाया था, इसने कर को फिर से फिक्स किया और लगभग कर एक बटा दो तक वो यह उस समय ले रहा था। कौन? तो अलाउद्दीन खिलजी की बात आती है। फिर मोहम्मद बिन तुगलक, इसने क्या किया, इसने दीवान दीवान कोही नामक एक विभाग की स्थापना की थी, जिसका काम क्या था कि किसानों को कर्ज देना और आधुनिक तौर तरीके से खेती करना और उसमें खेती में पैदावार बढ़ाने के लिए फसल चक्र जैसी व्यवस्थाओं को लागू किया गया था। वो किसने किया था? मोहम्मद बिन तुगलक। फिर फिरोज शाह तुगलक और गियासुद्दीन तुगलक का काल आता है, तो इन लोगों ने क्या किया था, तो इन लोगों के समय में सबसे पहली बार सिंचाई का अगर जिक्र मिलता है तो गियासुद्दीन तुगलक, और सबसे अधिक जो सिंचाई किया तो किसने किया, नहर ही नहर खुदवा दिया था तो फिरोज शाह तुगलक। और वही फिरोज शाह तुगलक जिसके समय में क्या कहा जाता है कि सबसे अधिक दास किसके काल में, फिरोज शाह तुगलक। दीवाने बंदगान यानी मतलब क्या कहेंगे उसको हम लोग, दास बंदगान। दीवाने खैर खैराती हॉस्पिटल यानी फ्री में हॉस्पिटल की व्यवस्था कराया था कौन, फिरोज शाह तुगलक। बहुत तरह के काम किए थे, 300 से अधिक नगर बसाए थे इस सब में। उसके बाद जब मुगल काल आरंभ होता है तो मुगल काल में बाबर का तो काल कुछ दिन चला नहीं, मात्र 4 साल। फिर हुमायूं, तो हुमायूं को शेरशाह सूरी ने पराजित कर दिया और हुमायूं भाग गया। तो उसका शेरशाह सूरी, शेरशाह सूरी का एक नो का मतलब कर्मचारी कहिए, क्या नाम था उनका, टोडरमल। टोडरमल ने जब शेरशाह सूरी जिसने गजे सिकंदरी की व्यवस्था से मतलब ये पैमाना था पूरे देश के जो ज़मीन उसके अंदर में था, किसके, शेरशाह सूरी के, उसका उसने माप करवाया और इस गुण ज़मीन के गुणवत्ता और क्षेत्र के आधार पर क्या कराया था, तो फिर से जो भू राजस्व की नीतियों का सही सफलतापूर्वक लागू कराया। उसका दर लगभग एक बटा तीन था। फिर मुगल काल मुख्य रूप से अकबर का काल माना जाता है। अकबर के काल में भी भू राजस्व की नीति का कौन तो दस साल पत्ती आया था और कौन तो कहा जाता है कि शेरशाह सूरी के ही काम को आगे बढ़ाया गया। क्यों? क्योंकि टोडरमल यही भी उस समय अकबर के समय भू राजस्व विभाग का मंत्री कायम रहा। यही इसी तरह चलता रहा, लेकिन धीरे धीरे समय बदला। ईस्ट इंडिया कंपनी के रूप में यूरोपीय कंपनियों में जो सबसे प्रभुत्वशाली कंपनी का कौन, तो ईस्ट इंडिया कंपनी, जो इंग्लैंड की कंपनी थी, वह पूरे भारत पर काबिज हो जाता है। और जैसे जैसे धीरे धीरे भारत पर काबिज होगा, पहली उसकी सफलता मिलेगी कहाँ, तो प्लासी के युद्ध में, यानी सत्रह सौ सत्तावन में। तो उसका बाद बंगाल का क्षेत्र उसके हाथ में आ गया। एक व्यापार कंपनी करने वाली कंपनी जिसको प्रशासन का अधिकार मिल गया था, अब वह प्रशासक हो चुका था। जब प्रशासक हो जाएगी तो उसके अंदर जनता आ गई। यह है एक छोटा सा देश इंग्लैंड का कंपनी, और इंग्लैंड से भी बहुत बड़े भूभाग यानी बंगाल पर नियंत्रित हाथ पा चुका था। अब जमीन आ गया, उसके बाद अंदर लोग आ गए, अब उसको कर चाहिए, राजस्व वसूलेगा, क्योंकि राजस्व वसूलेगा तब ना उसका कार्य चलेगा। जब राजस्व वसूलने के लिए अंग्रेजों ने अर्थात ईस्ट इंडिया कंपनी ने शुरू से ही बहुत तरह के प्रयास किए। सबसे पहली प्रयास कहाँ होगी, जहाँ पर सबसे पहला उसका नियंत्रण था। कहाँ था, तो बंगाल में। तो बंगाल में क्या आएगा, इसमें मुख्यतः चार तरह के हम लोग बंदोबस्त देखेंगे, या कहिए कि तीन ही, इजारेदारी और अस्थायी बंदोबस्ती, जमींदारी, ये सब एक होता है। दूसरा है एक महालवारी और तीसरा है रैयतवारी, जो पूरे देश में बारी बारी से अंग्रेजों का कब्जा बढ़ता गया और अंग्रेजों ने धीरे धीरे सारे देश में इस तरह के कानून लगा दिए ताकि उनको क्या हो, किसानों का भला नहीं, इससे यह फिक्स हो जाए कि अंग्रेजों को एक निश्चित राशि मिलती रहे। और पहले वो जो यहाँ से सामान खरीदने के लिए जो ब्रिटेन से पैसा लाते थे, अब वह पैसा ब्रिटेन से नहीं आएगा। अब यहीं से जो कर वसूलेंगे इसी से सामान खरीद लेंगे कच्चे माल, और इसको इंग्लैंड ले जाएंगे ब्रिटेन, वहाँ से उसको बना बनाया माल फिर वापस लाएंगे और फिर भारत में बेचेंगे। तो देखते हैं उन्होंने क्या क्या किया। तो सबसे पहली व्यवस्था इजारेदारी आती, क्या नाम है, इजारेदारी। कब आई, सत्रह सौ बहत्तर में। उस समय गवर्नर जनरल कौन था, तो बंगाल का वारेन हेस्टिंग्स ने शुरू की यह पद्धति। इसमें भू राजस्व वसूलने के लिए पंचवर्षीय ठेके दिए गए थे, यानी अभी जमींदार अस्थायी नहीं हुआ था, जो अधिक बोली लगाएगा ठेका उसके नाम कर दिया जाएगा, यानी यह अस्थायी व्यवस्था थी। तो क्वेश्चन आता है कि इजारेदारी की शुरुआत किसने की, वारेन हेस्टिंग्स ने शुरू की थी। सबसे अधिक बोली लगाने वाले भूमि का ठेका, माने जो सबसे अधिक बोली लगाएगा उसको भूमि का ठेका दे दिया जाएगा। इसमें ठेकेदारों का अस्थायी स्वामित्व होता था। इसे मुख्यतः बंगाल में ही लागू किया गया था। दूसरा देखिए, अस्थायी बंदोबस्त, या इसको कहिए जमींदारी या इस्तमरारी व्यवस्था, सबके सब एक ही नाम है। इसको कर्नवालिस ने शुरू किया था। यह बात कब की हो रही है, तो सत्रह सौ तिरानवे की बात है।
और जो कॉर्नवालिस ने इसे लागू किया था, लेकिन इसे जुड़े हुए थे दो व्यक्ति और, क्या क्या नाम था उनका? जॉन शोर एवं जेम्स ग्रांट भी जुड़े हुए थे। बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश के बनारस और उत्तरी कर्नाटक में इसे लागू किया गया। इसके अंतर्गत ब्रिटिश भारत के कुल क्षेत्रफल का लगभग 19 परसेंट भाग आता था। कितना? मात्र 19 परसेंट। जमींदारों को भूमि का अस्थायी मालिक बना दिया गया था। अब भूमि पर उनके पैतृक एवं हस्तांतरणीय अधिकार दे दिए गए थे। अर्थात अगर वो न बेचना चाहे तो कोई जमींदार मर जाएगा तो वह जमीन उसके पुत्र की होगी, या वह चाहे जमींदार बेच दे तो वह बेच भी सकता था, किसी को दे भी दे सकता था। इसी को कहते हैं हस्तांतरणीय यानी ट्रांसफॉर्मेबल राइट मिल गया था। उन्हें उनकी भूमि से तब तक नहीं बेदखल किया जाएगा यानी पृथक नहीं किया जाएगा जब तक वे अपना निश्चित लगान सरकार को देते रहे। यानी कि अब एक सरकार और जमींदारों के बीच में एक बॉन्ड बन गया जिस पर जमींदारों को इतना टैक्स देना फिक्स कर दिया गया। इसमें जमींदारों से लगान सदैव के लिए निश्चित कर दिया गया था। सरकार का किसानों से वसूले गए कुल भू राजस्व का दस बटा ग्यारह भाग कितना? दस बटा ग्यारह। यानी कल्पना कीजिए कि 110 रुपया यह जमींदार वसूल लिया तो 100 रुपया किसको देगा? तो अंग्रेज सरकार को, अंग्रेज को, और 10 रुपया था वह जमींदार को खुद रखना था। यानी एक बटा ग्यारह भाग खुद जमींदार रखेगा और 10 भाग सरकार को दे देगी। यदि जमींदार निश्चित तारीख तक, फिक्स डेट है, भू राजस्व की निर्धारित राशि जमा नहीं करता था तब क्या होगा? तो उसकी जमींदारी नीलाम कर दी जाती थी। यानी इसी को कहा गया था सूर्यास्त का नियम, जो किससे संबंधित था? तो जमींदारों से संबंधित था। अतः जमींदार भी मजबूर, यानी अगर कोई सॉफ्ट जमींदार है जो रहमदिल है, वह कड़ाई से कर नहीं वसूलेगा तो उसकी जमींदारी चली जाएगी। अगर कठोर जमींदार है, अंग्रेजों की बातें मानता है, वह कठोर से पैसा वसूलता है, तब किसानों की हालत ख़राब हो जाएगी, किसान खेती करने लायक नहीं बचेंगे। यानी अंग्रेजों ने एक ऐसा तलवार यहीं के लोगों को धरा दिया था जो दोनों तरफ उसमें उसकी धार थी, कुछ करिए तो भी जाइए, न करिए तो भी जाइए। यानी सामान्य अर्थ में समझें तो एक तरफ यहाँ के लोगों के लिए कुआं था, दूसरी तरफ खाई खड़ा कर दिया। नोट, इसमें सरकार का किसानों से कोई प्रत्यक्ष संबंध नहीं था। दूसरा देखिए, रैयतवारी व्यवस्था मद्रास के तत्कालीन गवर्नर थॉमस मुनरो के द्वारा आरंभ किया गया था। कौन तो? रैयतवारी व्यवस्था। यह सर्वप्रथम बारह महल तमिलनाडु में लागू किया गया था। कहाँ? तमिलनाडु। और इसके क्षेत्र कहाँ कहाँ थे? तो मद्रास, बम्बई एवं असम के कुछ भागों में इसे लागू किया गया। इसमें किसानों को भूमि का मालिकाना हक दे दिया गया था, यानी कि यह समझौता रैयतवारी डायरेक्ट रैयत, रैयत यानी किसान, जमीन वाले, तो यह सिर्फ सीधे किसानों से ही समझौता किया गया था। अब किसान सीधे सरकार को लगान अदा करने के लिए उत्तरदायी थे। भू राजस्व का निर्धारण वास्तविक उपज की मात्रा पर न करके भूमि के क्षेत्रफल के आधार पर कर दिया गया था, यानी कि कितना उपज होगा यह नहीं, कितना क्षेत्र है आप इस पर दे दीजिए। अतः यह भी किसानों के लिए कष्टकारी था। जो इसका दर था, यह जमींदारी जो प्रथा वाली जो जमींदारी अस्थायी सेटलमेंट बंगाल में था, उसका जो कर रेट था यह उससे भी अधिक है। कहा जाता है यह कर रेट तो एक बटे दो यानी पचास परसेंट तक थी। अतः यह भी किसानों के लिए कष्टदायी थी। इस व्यवस्था के अंतर्गत ब्रिटिश भारत की लगभग इक्यावन परसेंट भूमि इसके अंतर्गत आती है। और अंतिम है महलवारी व्यवस्था। महलवारी में क्या हुआ, पहले अंग्रेजों ने सब जगह टेस्ट किया, जमींदारी व्यवस्था लगा दिया कि जमींदार ही पैसा वसूलेंगे, अंग्रेजों को देंगे। अंग्रेजों को यह आशा थी कि जमींदारों को दे दिया गया है तो यह कुछ पैसा भी खर्च करेंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। जमींदार तो मान ला कि पहला पीढ़ी जो था वह कुछ मेहनती था, लेकिन दूसरा पीढ़ी तो उसके देवदास निकले, शहर में रहते थे, उनको तो केवल टैक्स चाहिए, तो वो भी टैक्स वसूलने नहीं जाते थे, उनके मुंशी जो थे वो टैक्स वसूलते थे। तो वे लोग में से बहुत सारे बहुत अत्याचारी निकले, उन लोगों को किसानों से कोई लेना देना ना था, वो लोग सिर्फ और सिर्फ पैसा वसूलेंगे। इसमें भ्रष्टाचार अधिक था, क्योंकि अंग्रेजों को इसमें बीच में अंग्रेज तो थे नहीं, यानी कि सरकार नहीं थी। दूसरा इन्होंने लाया है चलो अब डायरेक्ट किसान से ही हम लोग समझौता कर लेते हैं। इसमें भी अब लगान फिल्म में देख लीजिए, किसान अब कर देने के बदले में क्रिकेट खेलेगा, क्योंकि उसको पैसा तो है नहीं, किसान तो जानते ही है किसान गरीब थी। तब क्या हो, तब तीसरा बार अंग्रेजों ने निकाला चलो अब हम लोग महलवारी व्यवस्था करते हैं, यानी कि एक पूरे के पूरे गांव से ही समझौता कर लेते हैं, ये गांव वाले ही सब मिलकर दे देंगे, चलो अब इस गांव वाले से ही टैक्स वसूल लेंगे। यानी अब टैक्स वसूली में भी झंझट कम, क्योंकि पूरा गांव ही दे दे रहा है और गांव वाले मिलकर दे, यानी गांव में ही आपस में आप सब लोग मिलकर जमा कीजिए, जो न देगा उसको दोषी कहा जाएगा। यानी कुल मिलाकर क्या है कि अंग्रेज चाहते थे कि यहीं के लोगों से यहीं के लोगों पर शासन कर लिया जाए और सिर्फ और सिर्फ जो टैक्स हो, जो कर हो, पैसा हो, मुनाफा कहिए, वह अंग्रेजों को मिलता रहे। लॉर्ड हेस्टिंग के काल में इसे लागू किया गया था। इसे मध्य प्रांत, उत्तर प्रदेश के आगरा एवं पंजाब में भी लागू किया गया था। इस व्यवस्था के अंतर्गत ब्रिटिश भारत की तीस परसेंट भूमि आती है। इसमें भू राजस्व का बंदोबस्त एक पूरे गांव पर था। महाल में जमींदारों या उन प्रधानों के इन, उन प्रधानों से किया जाता था, सॉरी से होगा, जो सामूहिक रूप से पूरे गांव के प्रमुख होने का दावा करते थे। इसमें लगान का निर्धारण संपूर्ण गांव के उत्पादन पर किया जाता था। और यह कितने परसेंट भागों में लागू था, तो यहाँ देख लीजिए 19% भाग पर क्या लागू था, जमींदारी व्यवस्था। 30% जमीन पर, सॉरी इक्यावन परसेंट जमीन पर क्या था, तो रैयतवाड़ी। तो बचा कितना, तो 30%, तो महलवाड़ी व्यवस्था 30% क्षेत्र पर ही लागू थी और यह मुख्य रूप से पश्चिम भारत वाले क्षेत्र में। तो आशा करते हैं कि यह प्रयास जरूर अच्छा लगा हो। तो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। इसी के साथ धन्यवाद। फिर जीएस के एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे, तब तक एक बार फिर से धन्यवाद।